एक तरफ बीजेपी, आरएसएस और विश्व हिंदू परिषद 22 जनवरी को अयोध्या में एक भव्य कार्यक्रम के आयोजन की रूपरेखा को तैयार कर रहे हैं और भारत के हर व्यक्ति तक एक इनविटेशन पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं। इस लिस्ट में राजनीतिक दल भी हैं और वो तमाम लोग भी शामिल हैं जो अलग-अलग क्षेत्र से आते हैं। बीजेपी, आरएसएस लगातार इनविटेशन के जरिए ये बताने की कोशिश कर रही है कि राम मंदिर तो बीजेपी ने बनवाया आरएसएस और विश्व हिंदू परिषद की मदद से। बीजेपी इस कार्यक्रम को लेकर चुनाव को भी ध्यान में रख रही है। इस बात के आरोप विपक्ष तो लगा ही रहे थे, लेकिन विपक्ष के साथ-साथ अब शंकराचार्य भी इस बात को खुले तौर पर कह रहे हैं कि आखिर ये 22 जनवरी का मुहूर्त कैसे आ गया और 22 जनवरी की तारीख कैसे तय हो गई। क्या इसका चुनाव से कोई संबंध है, चुनाव से कोई मतलब है? और अगर नहीं है तो फिर इस पूरे अनुष्ठान को धार्मिक पद्धतियों के अनुसार, उन्हीं तमाम रीति रिवाजों के अनुसार क्यों नहीं किया जा रहा जो शास्त्रों के अनुसार बताए गए हैं। यह आरोप भी लग रहे हैं कि इस पूरे कार्यक्रम के पीछे चुनावी मंशा है और चुनाव को साधने की बीजेपी की भरपूर कोशिश है। Bolta Hindustan पर मैं हूं आपके साथ मिर्जा शाकिर अली बेग। शंकराचार्य अब खुले तौर पर मीडिया के सामने आकर बयान दे रहे हैं और लंबे लंबे अपने इंटरव्यूज के जरिए एक एक बात को साफ कर रहे हैं कि आखिर वो क्यों नहीं जा रहे हैं 22 जनवरी के अयोध्या के प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम में। साफ तौर पर कहना है कि बीजेपी इसका राजनीतिकरण कर रही है, चुनाव के लिए इसे इस्तेमाल कर रही है। प्रधानमंत्री Modi को ही हिंदू का सबसे बड़ा नेता और सबसे बड़ा शंकराचार्य बताने की कोशिश बीजेपी की तरफ से हो रही है। इस बात का अपने बयान में शंकराचार्य जिक्र जरूर करते हैं और कहते हैं कि धार्मिक रीति रिवाजों के अनुसार, शास्त्रों के बताए गए तरीके के अनुसार ही अगर प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम हो तो उस पर उन्हें कोई आपत्ति नहीं है, उन्हें किसी समारोह से आपत्ति नहीं है, प्रधानमंत्री उसमें सर्वे सर्वा बने रहें इस बात से भी उन्हें आपत्ति नहीं। उन्हें तो आपत्ति सिर्फ यह है कि धर्म का काम अधर्म के रास्ते से हो रहा है, धर्म के जरिए नहीं हो रहा है। कई और ऐसे सोशल मीडिया पर वीडियो सामने आए हैं जिसमें मीडिया संस्थान की तरफ से जब महत्वपूर्ण पुजारियों से, वहां के शास्त्र को जानने वाले लोगों से जब ये पूछा गया कि आखिर ये 22 तारीख आई तो आई कहां से, 22 जनवरी की तारीख किसने तय की, क्या ये ही सबसे अच्छा मुहूर्त था, इसके अलावा कोई और मुहूर्त नहीं था? तो बताने वाले तो ये बता रहे हैं कि फरवरी तक का वक्त दिया गया था, फरवरी तक के वक्त में से सबसे अच्छा मुहूर्त उन्हें 22 जनवरी लगा। तो फिर ये फरवरी तक का वक्त कैसे तय हो गया, किसने तय किया? क्या फरवरी तक का वक्त बता देना, वो समय सीमा बता देना कि फरवरी से आगे आपको जाना नहीं है, क्या ये चुनाव से जोड़कर नहीं हुआ है?
और इसी बात का जिक्र शंकराचार्य भी अपने बयान में कर रहे हैं कि चुनावी राजनीति से धर्म को अलग रखना चाहिए, धर्म अलग है और चुनाव अलग है। ऐसा ना हो कि आने वाले वक्त में आप सत्ता से उतर जाएं तो फिर धर्म का भी नुकसान होने लगे। शंकराचार्य इस बात को लेकर वोटर्स को भी, हिंदू वोटर्स और मतदाताओं को भी सचेत कर रहे हैं कि आप राजनीतिक व्यक्ति को धर्म ना माने, उसको ही धर्म का सुप्रीम लीडर ना मानने लगे, क्योंकि जब एक राजा हारेगा तो फिर आपका धर्म भी हार जाएगा, क्योंकि आपने उसी राजनीतिक व्यक्ति को अपना धर्म मान लिया था। शंकराचार्य और शंकराचार्य के अलावा हिंदू शास्त्रों को जानने वाले, वेदों को जानने वाले और जो धार्मिक व्यक्ति हैं, उनके जरिए धर्म जीवित है, सनातन धर्म जीवित है। किसी राजनीतिक व्यक्ति के आश्रय धर्म नहीं हो सकता, इस बात का जिक्र शंकराचार्य कर रहे हैं। लेकिन प्रधानमंत्री मोदी को सर्वे सर्वा तो बीजेपी मान रही है और बता रही है कि प्रधानमंत्री मोदी ही राम को अयोध्या लेकर आए। और इस बीच अपनी बातचीत पर शंकराचार्य इस बात का भी जिक्र कर देते हैं कि जो त्रुटि हो गई है 22 तारीख की, तारीख को तय करने में, उस त्रुटि का प्रायश्चित करने के लिए प्रधानमंत्री ये 10 दिन का पूरा उपवास और तमाम अनुष्ठान कर रहे हैं। ये अनुष्ठान को बीजेपी ये बता रही है कि किस तरह से प्रधानमंत्री राम भक्ति में लीन होकर ये 11 दिन का अनुष्ठान कर रहे हैं। लेकिन शंकराचार्य अपनी बातचीत में बताते हैं कि उनसे तो लोग ये बताने के लिए आए थे कि देखिए प्रधानमंत्री ने अपनी गलती मान ली है, उनसे गलती हो गई है, उस त्रुटि को सुधारने के लिए वो 11 दिन का अनुष्ठान कर रहे हैं। बहरहाल अब प्रधानमंत्री क्या कर रहे हैं और शंकराचार्य किस तरह से उनकी बातों को लेकर अपना तर्क और अपने तथ्य सामने रख रहे हैं, इस पर अब आने वाले वक्त में बीजेपी, आरएसएस और विश्व हिंदू परिषद के साथ-साथ राम जन्मभूमि न्यास के जो ट्रस्ट है उनकी तरफ से क्या कुछ प्रतिक्रिया आती है, ये भी देखना बेहद जरूरी होगा।